हेलो फ्रेंद्स, वेलकम प्यू तो फिजियो स्कूल ओके, सो आज हम नेक्स टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे जो की है, इडेंटिफाइंग जॉइंट एक्सिस अबाउट विच रोटेशन तेक्स प्लेस तो हमारे बॉडी में हर जॉइंट के अराउंड रोटेशन मुवमेंट्स होती हैं फ्लेक्शन एक्सेंशन, फ्लेक्शन एक्सेंशन, मीडल एक्सेंशन, अब्डक्शन, अडक्शन, वो सारी कौन से हैं रोटेशनल मुवमेंट्स हैं, तो कौन से एक्सिस के अराउंड होती है, किसी जॉइंट में, वो कैसे फाइंड करना है, आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, चलिए, अगर आपको वीडियो पसंदा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, और अपने अरओ ने काराउंड जितने भी मुवमेंंट्स होती हैं, इ lire कि ऐ अगरे म 350 है, और आपको भने और इहां जाएंड आपको मेंट्स होती हैं, वह सारी साथ उनके बीच में हो रहे हैं contact forces जब दो surface के बीच में contact होता है तो हमें पता है contact होने की वज़या से उनके बीच में friction प्रड्यूस होता है अगर वो दोने के बीच में contact होका और उन दोनों के बीच में अगर movement होगी तो उसके against एक फ्रिक्षिन के काम और वही उसको अपोस करना मतलब उसके अगेंस काम करना ठीक है तो यह जो मिंश्य जोईन चे बीच में उनकों करने काम एक to capsules और ligaments क Keysuit करती है यह हमारा नीचे अगर हम यह faemur बना दिया एक चौर यहां पर एसाथ कंडै बना दिया हमने कॉंडा इसके साथ ठीक है तो यहां इसके उपर लग रही कैप्सुल्स और सेकेंड इनके बीच में जो कॉंटेट फोर्स है वह होगा जो इनके मुवमेंट को थोड़ा उनको रोके गए या फिर उनको पटिकुलर अमांट में होने देगा ठीक है चलिए और मुवमेंट कैसे सब्सक्राइब करें जूअलेकजेंडर हमारा गुथ इसका पैर है नो फोर्स को हम हर रहा लेते हैं उस एक्जामपल को अगर हम स्टडी करेंगे तो उसके उपर। उसके उपर से आज साज देखेंगे कि हमें कैसे एक्सिस को फार्इन करना है ठीक है चलि यहां आगे कुछ भी फोर्स नहीं लग रही है तो इस मोमेंट में यह पैर ऐसे लटका ऐसे करके बैठा है समझ कीजिए कि वह लेग प्रेस मशीन वाला फिगर अगर आपको याद हो तो यहां से लेग प्रेस हमने हटा दिया पस ऐसे ही पैर रखा है ठीक है तो अभी हवा मे पैर रखा है तो अब इसमें क्या एक फेक्ट हो रही है इसमें सबसे फेयर और जीपिझद ही फोर्स लगाए है तो ग्र्येविटी की फोर्स लगने की वर्यास से क्या होगा नीजय थोड़ा ट्रांसलेशन होगा इसमान इस ब्रके के Female लगेगी यह一點 काक्समितात अनी तर जाएगी ये टीबिया तो इसके उपर ये जो कैपसूल है ना वो अपना फोर्स लगाएंगी और कब तक लगेंगी जब तक ग्रैविटी का फोर्स अपोस यहां पर 48 न्यूटन लग रहा है तो कैपसूल जब तक 48 न्यूटन फोर्स अपनी तरफ उपर नहीं लगाएगी आपने लिदा ना ना ये जब तक ग्रैविटी की फोर्स ती उसको रोकने के लिए ना पर लगाएगा तो मतलब त्रांसलेशन को रोकने के लिए ये जॉइंट कैपसूल या फिर जॉइंट कॉंटाइट फोर्स लगाता है और जैसे ही वह रुख जाता है तर तर नोटिस की अगर rotation कहां पर होना चाहिए था इसी point की से start होना चाहिए था पर हो कास हो रहा है हलका transition होने के बाद नीचे से start हो रहा है तो इसके axis जो थी rotation की वो तो बदल गई तो जो axis होती है bone में वो बदल जोइंट में sorry वो बदलती है उनको कहते हैं instantaneous axis of rotation मतलब वो translation के साथ साथ वो जो axis है वो थोड़ी थोड़ी भी नीचे चाती रहती उसके बाद rotation होता है ठीक है तो translation की वरिष्ट जो axis थी वो भी थोड़ी नीचे चली गई और उसके बाद rotation start हुआ तो इसको हम कहते instantaneous axis of rotation मतलब इस पॉइंट के उपर अगर suppose capsule लगा रही है जो फोर्स लगा रही है तो इसी पॉइंट के अरां rotation होना चाहिए पर नहीं इस से थोड़ा नीचे की पॉइंट पर rotation इस पॉइंट से rotation है क्योंकि क्या है ट्रांस्टेशन की वरिष्ट थोड़ा खिसके नीचे चली गई क्योंकि gravity फोर्स लगा रही है ठीक है और कब तक खिसके की नीचे जब तक उपर से capsule इसके ओपर फोर्स नहीं लगा देगा और उसको बहुत बस अब और नीचे तको नहीं जाना है बस उसके बाद तू rotation कर अराम से ठीक है चलिए इस एक्जांपल में आप देख सकते हैं कि यह टॉर्क ही प्रड्यूस हो रहा है क्योंकि हमारे पास दो पैरलल फोर्स है एक तो gravity की पैरलल फोर्स और दूसरा यह capsule की पैरललल फोर्स है दोनों फो और फोर्स लगा देकि जितना ग्रैविटी नीचे की तरफ लगारे है मतलब उसको ट्रांसलेशन हो गा होता रहे Может एक आप्सल की तरहां हमारा थाफ मुत और और आराम से प्यूरूर्स एमज़ की तरफ का मुटेशन का मुटन हूँ होताब है नी दो को इसकी डेशा सी एक को अब उसकी एक्सिस बदलती जाएगी तो आपको एक ऐसा पॉइंट चूज कर लेना है मिडल में कि जिसके अराउंड आप सारा टॉर्क कि अगर सपोस करें आपको एक तौर्क सबस्क्राइब करना है ऑर ट्रांसलेशन हो रहा है तो ऐसे आप कैसे करोगे कि उसका पॉइंट यहीं के तो कैसे करोगे किस पॉइंट से हम चूष करें तो उसका एक Arenda जूह कर तो पर जोए कोई कप्सुल रोकना ले या फिर कोई जोईन की सर्फेस की भीश में कॉंटक फोर्स आएगा उसकी वाइसे फ्रिक्शन फोर्स आगा वह उसको रोकना ले इस एक्जामपल इतना काम नहीं करें कोई ऐसा जोई जिसमें बहुत जादा कॉंटक हो उनके उनके कॉंटक फोर्स की वाईसे उनके बीश में कितना फ्रिक्शन पर्ड्यूस होगा तो फ्रिक्शन उसको नीचे नी जाने देगा और अराम से रोटेशन हो जाएगा ठीक है तो यह कहने का मतलब है कि इस पॉइंट जिस पॉइंट पर रोटेशन उसका सेंटर पॉइंट ढूंगे आपको वह एक्सेस गिनना है क्योंकि अगर आप हर पॉइंट को देखो गे तो आपका टॉर्क बादा बदा जाए तो कि टॉर्क का हमें क्या है एक पॉइंट से हम लोग डिस्टन्स फाइंड करते है कि कि क का तो मोँमेंट आम होता है यहां हमें कहा से झाल पॉइंट टीक करें थाहिंट करेंगे फिक के